नमस्कार साथियों, मैंने एक सवाल पूछा था कि ए नाइन को इमरजेंसी पर रखने पर PVEF को दबाते हैं तो loco brake release क्यों नहीं होता है। तो कुछ लोगों ने इसका सही जवाब दिया और कुछ लोगों ने गलत जवाब दिया और कई लोगों ने इसका जवाब ही नहीं दिया। तो साथियों, जब भी मैं सवाल पूछता हूं उसका जवाब गलत या सही अवश्य देवें, इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आपको नॉलेज भी अच्छा हो जाएगा। तो जिन्होंने सही जवाब दिया उनके नाम उनके कमेंट के साथ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले इसका सही जवाब क्या है आइए हम जान लेते हैं। तो पहले हम ये देखेंगे कि वी एफ जो PVF है उसको दबाया और A9 को इमरजेंसी पे रखा, तो A9 को इमरजेंसी पर रखने से हुआ क्या। ये देखो बीपी पाइप है, जैसे ही A9 को इमरजेंसी पे रखेंगे आर जी बी टू पिकअप होगा। पिकअप हो गई क्या होगा, आर जी बी टू का जो कॉन्टैक्ट है वो बीपी प्रेशर ढाई के जी घटकर हो जाएगा, तो यहाँ से खुल जाएगा। खुल जाएगा तो क्यू आर एस को डी एनर्जाइज कर देगा, यानी कि A9 को जब इमरजेंसी पर रखेंगे तो क्यू आर एस डी एनर्जाइज हो जाएगी। कैसे हो जाएगी, आर जी बी टू पिकअप होगी, जैसे ही प्रेशर घटकर ढाई के जी होगा आर जी बी का इंटरलॉक क्यू आर एस की ब्रांच से खुलेगा और क्यू आर एस डी एनर्जाइज हो जाएगी। तो ये यहाँ तक हमने समझ लिया कि A9 को इमरजेंसी पर रखने पर क्यू आर एस डी एनर्जाइज हो जाती है। अब आगे बढ़ते हैं PVF की तरफ। तो ये PVF दबाने से क्या हो रहा है, तो ये देखिए, ये देखेंगे अपन यहाँ पे PVF, या PVF को दबाया, ये VF की कॉइल है। अब हम यहाँ पे PVF कितना भी दबावें, जब क्यू आर एस डी एनर्जाइज हो गई है तो ये एनो इंटरलॉक यहाँ से खुल गया और वी एफ वाल जो है वो एनर्जाइज नहीं होगा। जब ये एनर्जाइज नहीं होगा तो वहाँ पे ऑपरेटिंग प्रेशर नहीं निकालेगा, प्रेशर आगे जाता रहेगा और loco का ब्रेक रिलीज नहीं होगा। A9 को जब इमरजेंसी पे रख देंगे, PVF दबाएंगे, क्यू आर एस डी एनर्जाइज होने के कारण loco brake release नहीं होगा, क्योंकि वी एफ वाल जो है वो डी एनर्जाइज हो जाता है। तो इस प्रकार हमने समझा कि A9 को इमरजेंसी पर रखने पर loco brake release क्यों नहीं होता है। आइए हम देखते हैं अब कि किन लोगों ने सही जवाब दिया और क्या जवाब दिया, वो भी आपको मैं दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों, और भी मैंने जो सर्किट बनाए हैं वो चैनल पर जाकर, प्लेलिस्ट में जाकर जो वीडियो देखना हो आप वीडियो देख लीजिए, अपना ज्ञान बढ़ाइए। और एक ऑडियो की ऐप है khabri app, उसका khabri app का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, तो khabri app पर भी जाकर मुझे आप फॉलो कीजिए, कमेंट कीजिए और बहुत अच्छे अच्छे ऑडियो है वो देखिए। तो चलिए देखते हैं किन लोगों ने क्या जवाब दिया है। आइए।
तो अखिलेश कुमार जी लिखते हैं, ए नाइन को जब इमरजेंसी लगाने पर प्रेशर ढाई के जी से कम हो जाता है तो क्यू आर एस डी एनर्जाइज हो जाने के कारण क्यू आर एस का एनओ इंटरलॉक खुल जाता है, वी एफ डी एनर्जाइज हो जाता है, जिसके कारण loco में ब्रेक लगता है, यानी कि loco ब्रेक रिलीज नहीं था। अच्छा आंसर लिखा ना है, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद अखिलेश कुमार जी, आपने अपना समय व्यतीत किया थोड़ा और मेहनत किया, नॉलेज भी आपका अच्छा है, तो बहुत अच्छा काम किया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद है। कई लोगों ने इसको पढ़ा होगा, उनको भी नॉलेज हो गया होगा कि इसका क्या कारण है। तो देखते हैं आगे और किसने कमेंट लिखा। मिट्ठा लाल सैनी साहब ने बहुत ही अच्छा लिखा हिंदी में, अच्छी तरह से समझ में आता है सबको। ए नाइन से इमरजेंसी लगाने पर क्यू आर एस डी एनर्जाइज हो जाती है, जिससे क्यू आर एस का एनओ इंटरलॉक वी एफ की ब्रांच पर खुल जाता है और वी एफ वाल परमानेंट डी एनर्जाइज हो जाता है, जिससे PVEF दबाने पर भी loco में ब्रेक लगती है। और जबकि डी बी आर के समय ए नाइन से इमरजेंसी लगाने पर क्यू आर एस डी एनर्जाइज नहीं होती है सी टी एफ ब्रेकिंग के एनओ इंटरलॉक के कारण, जिससे वी एफ वाल एनर्जाइज ही बना रहता है। बिल्कुल सही लिखा मीठालाल सैनी साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, बहुत अच्छा आपने टाइम निकाला और ये लिखा, बाकी लोग भी इसी प्रकार लिखें। देखते हैं नेक्स्ट, प्रसाद कल्याणी साहब, आपने लिखा क्यू आर एस डी एनर्जाइज होने से वी एफ ब्रांच पे खुल जाता है, इसलिए PVEF दबाने पर भी loco ब्रेक रिलीज नहीं होता है। इन्होंने ठीक है लिखा, थोड़ा बहुत ही शॉर्ट लिखा, यानी कि कंजूसी किया थोड़ा। तो कभी भी कमेंट जो भी लिखें आप पूरा लिखें, ताकि जो अनजान व्यक्ति है, जो उसको समझ में नहीं आ रहा है, उसको भी समझ में आ जावे। फिर भी आपने लिखा तो सही है कम से कम कल्याणी साहब ने। इसी प्रकार अन्य लोग भी लिखते रहें और अपने नॉलेज को बढ़ाते रहें। तो बहुत बहुत धन्यवाद प्रसाद कल्याणी साहब आपको। देखिए आगे चलते हैं और किसने क्या लिखा है। पायलट अभी साहब ने लिखा, बिल्कुल करेक्ट लिखा, डिटेल में लिखा। When we put A9 to emergency, BP pressure drops and the NO interlock of RGB opens on QRS branch and QRS de-energized. बहुत सही लिखा आपने। So that the NO interlock of QRS opens on VF branch so that even we press PVF, VF will not energize and loco brake will not release. बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने भी लिखा और सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इस प्रकार आप कमेंट करते रहें और लिखते रहें ताकि अन्य लोगों को भी सीखने का मौका मिले। तो इंतजार कीजिए आगे सवाल का। धन्यवाद।